नमस्कार दोस्तों, समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि हाई ब्लड प्रेशर या उच्च रक्तचाप के क्या-क्या लक्षण हैं। किस लक्षण को देखने के बाद आप समझ सकेंगे कि आपको हाई ब्लड प्रेशर हो गई है। व्यस्त जीवन शैली, अनुचित आहार और तनाव कई रोगों और विकारों को जन्म देते हैं। उनमें से एक ऐसी बीमारी है जिसे high BP, high blood pressure या उच्च रक्तचाप कहा जाता है। यह समस्या जो है आजकल आम बन गई है। इसमें जो है रक्त का प्रवाह बहुत तेज हो जाता है और इस स्थिति में आपके हृदय को अधिक काम करना पड़ता है। अध्ययनों से साफ हुआ है कि उच्च रक्तचाप के पचासी फीसदी मरीज समय से अपनी दवाई नहीं लेते हैं। यदि आपको खुद से प्यार है तो रक्तचाप को नियंत्रण में रखें। हो सकता है आपके हाई ब्लड प्रेशर के लक्षणों के बारे में बारे में जानकारी आपको ना हो, तो इस वीडियो के जरिए हम आपको बता रहे हैं कि उच्च रक्तचाप के सामान्य लक्षणों के बारे में। शुरुआती लक्षण। उच्च रक्तचाप के प्रारंभिक लक्षणों में संबंधित व्यक्ति के सिर के पीछे और गर्दन में दर्द रहने लगता है। कई बार इस तरह की परेशानियों को वह नज़रअंदाज कर जाता है, जो आगे चल कर के गंभीर समस्या बन जाती है। तो दोस्तों, इस पर भी आपको ध्यान देना होगा। तनाव होना। यदि आप खुद को ज़्यादा तनाव में महसूस कर रहे हैं तो उच्च रक्तचाप के संकेत हो सकते हैं। ऐसे में व्यक्ति छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है, कई बार सही गलत की पहचान भी नहीं कर पाता है। किसी भी समस्या से बचने के लिए जरूरी है कि आप जांच जरूर करा लें कि आपको कहीं ब्लड प्रेशर तो नहीं है। सिर चकराना। उच्च रक्तचाप के लक्षणों में सिर चकराना भी आम है। कई बार शरीर में कमजोरी के कारण भी सिर चकराने की परेशानी हो सकती है। ऐसे कोई लक्षण दिखाई दे तो पहले अपने डॉक्टर से परामर्श जरूर कर लें। थकावट होना। यदि आपको थोड़ा काम करने पर भी थकान महसूस होती है या जरा सा तेज चलने पर परेशानियां होती है या फिर आप सीढ़ी पर चलने में काफ़ी थक जाते हैं, तब भी आप उच्च रक्तचाप से ग्रस्त हो सकते हैं। नाक से खून आना, सांस न आना, नाक से खून आना, लंबी सांस आना या सांस लेने में परेशानी होने पर एक बार अपने डॉक्टर से जरूर संपर्क करें। ऐसे में व्यक्ति को उच्च रक्तचाप से ग्रस्त होने का प्रबल आशंका होती है। साथ ही यदि नाक से खून आए तब भी आपको जांच करानी चाहिए।
नींद न आना। आमतौर पर उच्च रक्तचाप के रोगियों के साथ यह समस्या होती है कि उन्हें रात में नींद आने में परेशानी होती है। हालाँकि यह परेशानी किसी चिंता के कारण या अनिद्रा की वजह से भी हो सकती है। हृदय की धड़कन बढ़ना। यदि आप महसूस करते हैं कि आपकी हृदय की धड़कन पहले के मुकाबले तेज हो गई है या आपके हृदय के क्षेत्र में दर्द हल्का हल्का महसूस हो रहा है तो यह भी उच्च रक्तचाप के कारण हो सकते हैं। तो दोस्तों, अगर ये सब लक्षण जो मैंने अभी बताया आप लोगों को, अगर इस, इसमें से किसी भी लक्षण को अगर आप अपने में देख रहे हैं तो आप ज़रूर डॉक्टर से परामर्श करें और अपना ब्लड प्रेशर जो है चेक करा लें और ये इसकी इलाज जो है, इस इलाज को गंभीरता से लें और इसका जो भी आपको दवा मिलेगी वो टाइम पर लें और रोज़ाना लें, तभी ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा, अन्यथा आपको गंभीर गंभीर परिणाम चुकाने पड़ सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपने बहुत कुछ सीखा होगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो इसे ज़रूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। धन्यवाद।